Hello students, welcome to my class. आज का हमारा टॉपिक है multiplication of a number with all the nines. अगर हम सिंपली किसी नंबर को multiply करते हैं ऑल 9s के साथ सिंपल ट्रेडिशनल multiplication में, it will take 5 to 7 minutes, but अगर आप Vedic Maths के थ्रू जाते हो तो it will take only 2 to 3 seconds. तो मैं आपको tricks बताऊंगी कौन सी tricks को यूज़ करके आपको multiply करना है किसी भी नंबर को ऑल 9 से। देखिए मैंने इसमें केसेस लिखे हुए हैं, केस 1, केस 2, केस 3। इसमें केसेस बनेंगे। केस 1 मीन्स 9, जिस नंबर में आपके पास 9s हैं, 9s के डिजिट और दूसरे नंबर के डिजिट सेम होंगे। 1 2 3 4, 1 2 3 4, डिजिट सेम है। इस केस में देखिए 9 में 4 डिजिट हैं बट नीचे वाले नंबर में ओनली 3 डिजिट्स हैं। ये केस 2 बन गया। केस 3 9s कम हो गए पर ऊपर वाले डिजिट ज़्यादा हो गए। तो इन्हीं तीन केसेस को हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं केस 1। केस 1 में मैंने ये, ये multiplication करके रखी है सिर्फ इसलिए सो that कि आप एक ट्रेडिशनल मेथड को Vedic Maths के मेथड से कंपेयर कर सको। केस 1 में आप चेक करो कि फर्स्ट नंबर और सेकंड नंबर के डिजिट सेम है, 2 2 3 3 4 4 सेम है, तो that means ये केस 1 बना। अब इसको मैंने ट्रेडिशनल मेथड से जो multiplication होता है वो करके रखा है, ये it will take 2 to 3 minutes. अब हम देखते हैं Vedic Maths से इसको कैसे करेंगे। 46 को मुझे multiply करना है 99 से, तो answer will be 4554। See how simple it is. 257 को मुझे multiply करना है 999 से, 256743। Look how simple it is, it takes only 1 to 2 seconds. 2361 को मुझे multiply करना है 9999 से, this will 23609739, this is the answer. तो अब मैं आपको ये बताऊंगी कि आंसर कैसे आया, मैंने क्या ट्रिक यूज़ किया है। लुक, आपको 85 को 99 से multiply करना है। आपको क्या करना है, पहले 85 में से 1 माइनस कर देना है, this will be 84। Now अब एक छोटा सा कोमा लगा दो यहाँ पे और इस 8 को 9 बनाना है तो you will need 1, इस 4 को 9 बनाना है तो you will need 5। Clear? I repeat, 85 को 99 से multiply करना है तो सबसे पहले आप 85 में से 1 माइनस करोगे, you will get 84। Now इस 8 को आपको 9 बनाना है, कैसे बनेगा? You need 1, इस 4 को 9 बनाना है, you need 5।
Next 4 2 6, first right 4 2 5, 1 subtract कर दिया, एक कोमा लगाओ, इस 4 को बनाओ 9 with the help of 5, इस 2 को बनाओ 9 with the help of 7, इस 5 को बनाओ 9 with the help of 4। That means 2 plus 5 9, 4 plus 5 9, 2 plus 7 9, 5 plus 4 9। Similarly 2 3 4 7 को आपको 9 9 9 9 से multiply करना है। 3 2 4 6, पहले 1 सब्ट्रैक्ट किया, कोमा लगाया, 3 को 9 बनाना है तो 6 7 5 3। Look how simple it is. जब आपने ट्रेडिशनल मेथड से इसको किया, it takes 2 to 3 minutes. आप करके भी देख सकते हो, इसको 2 टू 3 मिनट्स लगेंगे, बट अगर आप Vedic Maths के थ्रू जाते हो इसको 2 टू 3 सेकेंड्स ही लगेंगे, इससे ज़्यादा बिल्कुल नहीं लग सकते। ये हमारा केस 1 था जिसमें हमारे फर्स्ट नंबर के डिजिट और सेकंड नंबर के डिजिट सेम थे। अब हम चलते हैं सेकंड केस पे, केस 2। इसमें देखिए हमारे फर्स्ट नंबर में जो डिजिट है और सेकंड नंबर में जो डिजिट है वो सेम नहीं है, तो क्या करें, ऐसा करते हैं 0 लगा देते हैं आगे। अब हो गए सेम, 999, इसमें आपने 0 लगा दिया, सेम हो गए डिजिट्स, ऊपर भी 3 है नीचे भी 3 है। तो आप क्या करो, वही मेथड दोबारा से 0 4 6 में से 1 माइनस करो, 0 4 5 9 5 4, सिंपली। देन 527 को 9999 से multiply करना है। डिजिट्स इसमें 4 हैं बट इसमें 3 हैं, तो क्या करें, 3 वाले डिजिट्स को 4 बना लो, बन गया 0 5 2 6। पहले आपने क्या किया, 1 सब्ट्रैक्ट किया, अब आपने 0 को 9 बनाना है, तो 9 5 4 7, 5 का 4, 2 का 7 एंड 6 का 3। This is your answer. Next 3 4 6 7 को 9 9 9 9 9 से multiply करना है। आप ऐसा करो, इसी क्वेश्चन को पहले ट्रेडिशनल वे से कर लो, आपको ये पता चलेगा कि कितना टाइम लगता है इस क्वेश्चन में। हम इसको, मैं आपको इसको, अ, ट्रिक से बताती हूँ कैसे करना है। सबसे पहले तो इसको 0 बनाओ, इसके डिजिट और इसके डिजिट सेम कर लो, 5 डिजिट 5 डिजिट। अब 5 डिजिट्स को 5 डिजिट से जब multiply करना होता है तो इतना ईजीली तो नहीं होता multiplication, टाइम लगता है उसको। तो देखते हैं हमें टाइम लगेगा। 0 3 4 6 6 9 6 5 3 3, इतना बड़ा आंसर आपने सिर्फ 1 या 2 सेकंड में लिखा।
अच्छा है ना ये। नेक्स्ट, अब हमारे पास थर्ड केस आता है, जिस केस में अगेन वही ऊपर वाले डिजिट नीचे वाले डिजिट से सेम नहीं है। तो क्या हम वही करें जो हमने अभी पीछे किया, फोर थ्री फोर्टी सिक्स को 99 से अगर मुझे multiply करना है, इसमें ज़ीरो लगा दूँ। अगर मैं यहाँ ज़ीरो लगा देती हूँ, क्या ये मेरे इस मेथड को फॉलो करेगा? मुझे यहाँ ज़ीरो लगानी है क्योंकि मैंने तो यहाँ लिखा है multiplication of a number with all the nines, तो ये ऑल द 9s तो रहा ही नहीं, ये तो गड़बड़ हो गई। दैट मीन्स मुझे यहाँ पे कुछ और करना पड़ेगा, और वो कुछ और क्या है, देखिए सबसे पहले आप अपने नंबर को एज इट इज़ लिख लो, जो आपका नंबर है उसे एज इट इज़ लिख लिया। अब उसमें कितने 9s हैं, टू 9s हैं, वन टू, टू 9s हैं, तो टू ज़ीरोस लगा दो। टू ज़ीरोस लगा के 346 को इसमें से सब्ट्रैक्ट कर दो, आपके पास आंसर आ जाएगा। सिमिलरली 257 कितने 9s हैं, अब मैं यहाँ ज़ीरो लगाऊंगी तो, तो प्रॉब्लम होगी क्योंकि विद ऑल द 9s है, अगर ज़ीरो लगा दी तो वो ऑल 9s नहीं रहेंगे। तो मैंने क्या करना है, 257, टू 9s हैं तो टू ज़ीरोज़ लगा दो और 257 को उसमें से सब्ट्रैक्ट कर दो। देखो आपके पास क्या आएगा, ये आया। नेक्स्ट 149 को डबल नाइन से multiply करना है तो 149 एज इट इज़ लिखो, टू ज़ीरोज़ लगाओ और 149 को इसमें से सब्ट्रैक्ट कर दो। Look how simple it is. Thank you so much.